हेलो एवरीवन, तो दोस्तों जैसा आप जानते हैं कि ऑलरेडी हमने मिनिमाइजेशन पे बात की है और हमने समझा है कि किसी भी फाइनाइट ऑटोमेटा को मिनिमाइज करना, डिटर्मिनिस्टिक फाइनाइट ऑटोमेटा को मिनिमाइज करना बहुत ज़रूरी है। और मिनिमाइज करते हुए जो अंडरस्टैंडिंग हमने ऑब्जर्व की थी वो यही थी कि यार स्टेट्स को दो तरह से मान लेते हैं, प्रोडक्टिव और अनप्रोडक्टिव। अनप्रोडक्टिव स्टेट्स वो हैं जिनका लैंग्वेज एक्सेप्टिंग कैपेबिलिटी से कोई लेना देना नहीं है, तो उनको अगर हम हटा भी दें तो भी मशीन वही एक्सेप्ट करता रहेगा जो पहले कर रहा था, और ऑब्वियसली हम काम कम स्टेट्स में कर पाएंगे। अब उसी आइडिया को आगे कंटिन्यू करेंगे और इस वीडियो के अंदर मैं तीन चार सॉलिड सॉलिड एग्जांपल यूज करने वाला हूं, जिससे जो dfa minimization की जो प्रोसेस है ना उस पर आपके एकदम सॉलिड कमांड हो जाएगी, because बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, whether it's university exam, whether any competitive exam, minimization पे डायरेक्ट इनडायरेक्टली क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। ठीक है, नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपको दोस्त संचित, स्वागत करता हूं KnowledgeGATE पे। चलिए शुरू करते हैं। तो पहला एग्जांपल हमारे पास है, ये एक मशीन है, कुछ एक्सेप्ट कर रहा है, and let's start minimizing the idea. Step number one जो सबसे आसान है, आपको एडवाइस करूंगा, हर मशीन में सबसे पहले देखो कोई डेड स्टेट है कि नहीं। अब डेड स्टेट कौन होता है, डेफिनेशन हमें याद है, वो स्टेट एक बार हम जिस पे पहुंचे उसके बाद हम वहां से फाइनल स्टेट पे ना जा पाए, जिस स्टेट पे पहुंचने के बाद हम फाइनल में ना जा पाए वो डेड स्टेट है भाई। तो यहाँ पर क्यू नॉट से आप स्टार्ट करोगे, क्यू वन और क्यू टू तो दोनों फाइनल ही है, तो वो ऑब्वियसली डेड नहीं हो सकते। क्यू थ्री से भी आप इधर आ सकते हैं, क्यू नॉट से भी जा सकते हो, तो डेड स्टेट यहाँ पर नहीं है, है ना। तो अगर मैं पहली पॉसिबिलिटी डेड स्टेट मान के भी चलूं वो हो जाती है एलिमिनेट। सेकंड केस जो हो सकता है वो है अनरीचेबल स्टेट। अनरीचेबल स्टेट कौन है? <coughs> जैसा हमने पहले ऑब्जर्व किया था, स्टार्ट से स्टार्ट करके, स्टार्टिंग स्टेट से स्टार्ट करके जिस तक हम पहुंच ही ना पाए, that is dead, that is unreachable state. और इस मशीन में आप ध्यान से ऑब्जर्व करोगे ना, then you you will realise कि Q3 ना यार अनरीचेबल है। आप कुछ भी मैनेज कर लो, कुछ भी कोशिश कर लो, आप Q नॉट से Q3 पर पहुंच ही नहीं सकते। तो ये फाइनल नेचर का हो, नॉन फाइनल का, उस पर क्या भी ट्रांजेक्शन है वो सब एक्स्ट्रा है, उसका कोई मतलब नहीं बनता। So now both of them they can be eliminated. ये जो ट्रांजेक्शन है वो भी स्टेट जाएगा, उसके ट्रांजिशंस भी चले जाएंगे। Fair enough. तो अब इतना सा सिस्टम बचा, Q naught, Q one, Q two, तीन पॉसिबिलिटी है अनप्रोडक्टिव की। डेड स्टेट में एलिमिनेट कर चुका हूं, हालांकि उसका स्कोप यहाँ पर था नहीं तो ऑब्वियसली उस पर काम नहीं हुआ। अनरीचेबल स्टेट आई से हमने एलिमिनेट कर दिया। अभी बात कर लेते हैं इक्वल स्टेट्स और इक्वल स्टेट का जो प्रोसीजर लास्ट वीडियो पे हमने समझा था उसी को कैरी फॉरवर्ड करेंगे। तो क्या करो, हमेशा दो ग्रुप बनाओ। पहला ग्रुप बनाओ नॉन फाइनल स्टेट का, जिसका I think यहाँ पर एक ही पॉसिबिलिटी है which is Q not, तो सिंगल एंट्री होगी। और दूसरा ग्रुप बनाओ फाइनल स्टेट का, जिसकी I think यहाँ पर दो पॉसिबिलिटी है, Q1 और Q2, है ना। अब हमें ऑब्वियसली यहाँ पर ये चेक करना है कि Q नॉट और Q1 ये दोनों इक्वल है कि इक्वल नहीं है। कैसे चेक करेंगे, दोनों पे, दोनों सिंबल्स पे ट्रांजिशन देखिए। यहाँ पे दो सिंबल हमारे पास है, कैसे देखना गौर करिएगा। Q1 A पर कहाँ जाता है, लुक एट this now.
Q1A पर जाता है Q2 पे, सही बात है। तो मैं ये नहीं बोल रहा कि Q2 पर जा रहा, अभी मैं ग्रुप के हिसाब से खेल रहा हूँ, है ना, ग्रुप आइडेंटिटी मेरे पास है, मैं बोल रहा हूँ Q1A पे वापस आ रहा है into the same group. Now I ask कि Q2A पर कहाँ जाता है, Q2 हालांकि A पर Q1 पे जा रहा है, बट स्टिल I will say कि भाई ये भी सेम ग्रुप में वापस आ रहा है, कोई इशू नहीं है। Then Q1B पे कहाँ जा रहा है, सो Q1B पे there you see a self loop, तो ये अपने ग्रुप में वापस आ रहा है। एंड Q2B पर कहाँ जा रहा है, again there is a self loop, so Q2 भी B पर वापस आ रहा है। तो there you see whether it is A और B, है ना। अगर मैं ग्रुप के हिसाब से देखता हूँ बिहेवियर सेम है, एक बार आप फाइनल पे आ गए तो आप यहीं घूमते रहोगे। <coughs> हालांकि अभी मेरा काम था कि एक बार मैं आपको इस तरह पूरे आइडिया से ऑब्जर्व कराऊं, यार ये बात तो देख के भी समझ आ रही, क्या ड्रामा है ये। देखो Q नॉट से A आया, आप Q1 पे चले गए, उसके बाद कुछ भी है यही गोल गोल ये घूमे जा रहा है, इजंट it. तो कोई जरूरत नहीं है Q2 को रखने की। मान लीजिए Q1 Q2 equal है, मैं Q2 को हटा देता हूँ। अब जो भी स्टेट रिमूव होगा उसके जितने भी आउटगोइंग ट्रांजिशन है वो तो उसी समय रिमूव हो जाएंगे। तो Q1 से B भी चला गया और ये A भी चला गया। वो ट्रांजिशन जो Q2 पर जा रहे थे उनका क्या करें सर, उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी Q1 लेगा बिकॉज Q1 और Q2 इक्वल है। तो अब ये एक काइंड ऑफ बन जाएगा सेल्फ लूप, यस। और फाइनली इसको मैं देखूंगा तो now you see there is initial state Q naught, B पर हम सेल्फ लूप करने वाले हैं, A आएगा, हम आगे बढ़ेंगे, will go to Q1 और Q1 पे there you see whether it is A or B, again will be having a self loop. And now finally you have a DFA जिसको आप बोल सकते हो now that is a minimized DFA, है ना। तो तीन स्टेट है, थोड़े से क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे बात एकदम पकड़ में आ जाएगी। सबसे पहले डेड स्टेट हटाओ, अनरीचेबल स्टेट हटाओ। एक्चुअल जो काम करना पड़ता है ना वो इक्वालिटी पे है। थोड़ा सा आपने अगर एफर्ट दिया हो बात समझने की कोशिश की तो और शानदार तरीके से आप इस पॉइंट को फॉलो कर पाओगे। एक दो क्वेश्चन और ट्राई कर लेते हैं। <coughs> लुक एट दिस, सॉरी मेरी तबीयत थोड़ी सी गड़बड़ चल रही है, बट आई होप अपना काम मैं अच्छे से कर पा रहा हूँ। तो now look at this, step number one, सबसे पहले डेड स्टेट देखो। ये डायग्राम यार बनाए इस तरह से गया है, मेरे को नहीं लग रहा कि यहाँ पे डेड स्टेट का कोई स्कोप है। यू सी आप किसी भी स्टेट पे हो, घूम फिर के मेरे ख्याल से फाइनल स्टेट पे आने का तो ऑप्शन है ही है, तो डेड स्टेट नहीं है। अनरीचेबल आई थिंक इनिशियल से स्टार्ट करके हर किसी पे पहुंच जाओगे, अनरीचेबल का भी कोई स्कोप नहीं है। तो बहुत सॉलिड एग्जाम्पल ये होने वाला है बिकॉज यहाँ पर हमें पूरा मौका मिलेगा कि इक्वालिटी को भाई हम ढंग से समझ लें। यस, तो मैं करना काम शुरू करता हूँ और अच्छा खासा एफर्ट करना पड़ेगा। Q4 तो अकेला ग्रुप बनाने वाला है, उसका कोई टेंशन नहीं क्योंकि एक ही फाइनल स्टेट है, बाकी सबके सब नॉन फाइनल एक कैटेगरी में रख लेता हूँ sir. So Q naught, I am sorry, not only Q naught है ना, तो Q नॉट के साथ बाकी सबको भी आना चाहिए।
Yes, just give me a second. तो क्यू नॉट के साथ इस ग्रुप में बताइए और कौन कौन आने वाला है। तो क्यू नॉट आएगा, क्यू नॉट के साथ क्यू वन के साथ क्यू टू के साथ क्यू थ्री, ये सब के सब एक ग्रुप में आ जाएंगे। अब जीरो और वन गौर से देखिएगा, मैं एक एक करके चेक करता हूँ। तो क्यू नॉट ऑन जीरो कहाँ जा रहा है, क्यू वन पे। तो हम नहीं बोल रहे क्यू वन पे जा रहा है, हम बोल रहे हैं coming to the same group. Q one on zero, Q two coming in the same group, Q two on zero, Q two on zero, Q one coming in the same group, and Q three on zero, again Q two coming in the same group. तो आप देख रहे हैं जीरो पे आई डोंट थिंक कोई कंफ्यूजन, कोई क्लैश है, सबका बिहेवियर एकदम सेम है। Q naught on one, now Q naught on one, there you see one पे ये क्यू थ्री पर आया, तो again I will say coming on the same group, but there you see Q one, Q two and Q three. Sir one पे तीनों का बिहेवियर चेंज हो रहा है और वन पे ये तीनों के तीनों सर जा रहा है कहां पर, क्यू फोर पे। तो इसका मतलब अब यहाँ पर डिफ्रेंसिएशन होगा, इसका मतलब ये चारों स्टेट सेम नहीं है। और ये ट्रांजिशन देख के कंक्लूड मत करिए, अगली इटरेशन में पहले क्रॉस चेक करेंगे दोबारा, बट फिलहाल ये तो समझ आता है क्यू नॉट इस ग्रुप का हिस्सा नहीं है, है ना। तो क्यू नॉट को अलग कर दो, बचे जो तीन है उनको एक साथ रखो। किस किस को, क्यू वन को, क्यू टू को, क्यू थ्री को, and then you can have Q four. Q naught Q four पे चेक करना नहीं, फिर से चेक करो जीरो पे, तो बल्कि जीरो पे क्या, पहले वन पे चेक करो। अभी Q one, Q two and Q three, one पे ये सब के सब आई थिंक क्यू फोर पे जा रहे हैं, इसमें कोई डाउट है नहीं, वन पे बिहेवियर आसान है। Q naught on one, there you see, माफ कीजिएगा on zero, so it is coming to Q two, I will say coming in the same group. Q two on zero going to Q one, coming in the same group, and Q three on zero, thank you so much, coming on Q three in the same group. अब ये बात आप ऑब्जर्व करो, <coughs> कुछ लोग सोचते हैं कि अगर इक्वल स्टेट का मसला है ना भाई, तो एक बार में दो ही स्टेट इक्वल हो सकते हैं, but now you see an example जहां पर ये तीनों स्टेट इक्वल हो गए और हर किसी पे बिहेवियर एकदम सेम है, है ना। तो आसान काम हो गया। अब क्या करेंगे सर, किसी भी दो को बाहर कर दो। लेट मी से क्यू वन पहले आता उसको अंदर रख लेता हूँ, क्यू थ्री और क्यू टू को बाहर कर दो। गौर से देखिएगा, ये काम भी इंपॉर्टेंट है, how you finish this idea. So जिस स्टेट को बाहर करोगे, गौर से सुनो, उसके आउटगोइंग ट्रांजिशन ऑलरेडी बाहर हो जाएंगे। सो क्यू थ्री के आउटगोइंग ट्रांजिशन बाहर हो गए, क्यू टू के भी there you see outgoing transition बाहर हो गए। अब वो ट्रांजिशन जो इन पे आ रहे थे उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी कौन लेगा, क्यू वन लेगा। So now that zero will become a self loop, और ये जो वन पे आप क्यू थ्री पर आ रहे थे, now that also you must go to Q one. क्या बना सर, क्या हुआ इसका मतलब? सो इनिशियल स्टेट हुआ क्यू नॉट, अब क्यू नॉट पे I think either it is zero और वन, आप जा रहे हैं किसके पास, क्यू वन के पास। Then if it is zero you are having a self loop, यानी कि जीरो आएगा तो वहीं वेट करोगे, और अगर वन आया तो आप पहुंचोगे सर फाइनल पे और यहाँ पर आप लूप करने वाले हो। सो, <coughs> ये जो ड्रामा ये भाई साहब फाइव स्टेट्स में कर रहे थे, है ना, दो स्टेट यहाँ पर एक्स्ट्रा थे, ये पूरा काम सिर्फ थ्री स्टेट में हो सकता था। तो इस तरह से वन बाय वन जब चीज़ों को समझेंगे, ऑब्जर्व करेंगे, काम करेंगे, तो मेरे ख्याल से क्लैरिटी भी होगी और बहुत शानदार तरीके से हम बात समझ भी पाएंगे। अगर यहाँ तक आपको बात समझ आती है दैट इज ओके। अगर एक क्वेश्चन और ट्राई कर, मैं, मैं करा देता हूँ, मेरा मन है, मानता नहीं है, एक क्वेश्चन और ट्राई करा देता हूँ, but not this one, I will try this question first, because इसमें एक नई बात है, इसमें डेड स्टेट का भी पर्सपेक्टिव है, तो आपको कुछ सीखने को मिलेगा। अगर आपको यही क्लैरिटी हो रही है, नहीं भाई सर देखना, नहीं नहीं नहीं, डेड स्टेट का अच्छा केस है, तो देखो, मैं तो कहता हूँ वीडियो पॉज करके काम करो, फिर आगे ऑब्जर्व करना। मैं दोबारा से शुरू करता हूँ। स्टेप नंबर वन, दो यहाँ पे तीन फाइनल स्टेट है, है ना, A B C D E F में देखोगे तीन फाइनल है, तो मैं पहला ग्रुप बनाता हूँ। एक ग्रुप बनेगा सर ए का, बी का और एफ का, देयर यू सी, और दूसरा ग्रुप बनेगा तीन फाइनल यहाँ पर है, अगर आप गौर करें कौन कौन है सर, डी का, सी का और ई का, है ना। अब अगर आप इधर ए और बी को जीरो और वन पे चेक करेंगे, मजा आएगा, मजा आएगा। गौर करिए, A on zero it is going to be same group, B on zero, B on zero going to A, again excuse me same group, and F on zero again on the same group, not an issue. Now A on one is going to C, अच्छा ये फाइनल वाले ग्रुप में जा रहा है, B on one going to D final वाले में जा रहा है, and F on one it is having a self loop. और यहाँ विचार अलग अलग हो गए, क्योंकि ए और बी गौर करिए अपने ग्रुप में वापस आ रहे हैं, एफ बाहर जा रहा है, माफ कीजिएगा ए और बी बाहर जा रहे हैं, एफ वापस आ रहा है। और ध्यान से आप देखोगे ना यार, एफ डेड स्टेट है, इजंट इट, है ना। अब डेड स्टेट का आइडिया याद रखना, डेड स्टेट इज अनप्रोडक्टिव, फिर भी सिंगल डेड स्टेट हम रखते हैं, उसको टोटली रिमूव हम नहीं कर सकते। लास्ट वीडियो में ऑलरेडी मैंने बात की है, तो ये तो अलग होना ही था इस ग्रुप से, तो पहले यही कर लेते हैं। उधर अभी नहीं चेक कर रहा हूं मैं, ए और बी एक आइडिया, एफ ने अपने रास्ते पहले ही अलग कर लिए, and then D C and E एक रास्ता। यस, अब दोबारा चेक कर लूं ए बी को, तो जीरो पर तो नजर आ रहा है दोनों अपने ही ग्रुप में वापस आ रहा है, कोई चेंज नहीं है। वन पे दोनों ही फाइनल पे जा रहे हैं, तो फिलहाल तो कम से कम ऐसा लग रहा है कि यार ये दोनों इक्वल है, बट अभी कंक्लूड मत करो जब तक डी सी और ई में मैं इंडिविजुअली चेक ना कर लूं, है ना। तो अब जरा डी सी ई चेक करता हूँ। डी ऑन जीरो, पूछना भाई डी जीरो से, डी जीरो पे अपने ग्रुप में वापस आ रहा है, फाइनल पे ही रहेगा।
सी ऑन जीरो अपने ग्रुप में वापस आ रहा है, ई पे जा रहा है ना, फाइनल पे ही है, बहुत बढ़िया। And E on zero again it's a self loop, तीनों पे अपने ग्रुप में वापस आ रहा, कोई इशू नहीं है, है ना। जब वन पे चेक करेंगे, अब देखिएगा डी ऑन वन डेड पे जा रहा है, कोई दिक्कत नहीं। सी ऑन वन डेड पे जा रहा है, क्या बात है, बहुत गुस्सा है, वन आती डेड पे जा रहा है। एंड ई ऑन वन भी डेड पे जा रहा है, oh my god, it was a surprise. अब आगे क्रॉस चेक करने की जरूरत नहीं है, बड़ा शानदार केस हुआ। कितना वेस्टेज था, ए और बी दोनों इक्वल है, आपको सेपरेट रखने की जरूरत नहीं। एंड पूरा चेक करने के बाद वी कैन कंक्लूड कि डी, सी और ई भी तीनों इक्वल हैं। तो ऑलरेडी यहाँ छह स्टेट थे बट उनकी जरूरत नहीं है, तीन में काम हो जाएगा। बनेगा कैसे देखते हैं। बी को बाहर कर दो, जो स्टेट बाहर जाएगा उसका आउटगोइंग ट्रांजिशन ऑटोमेटिकली रिमूव होगा, जैसे आपको समझा रहा हूं। और अगर कोई बी पे जा रहा था तो वो ए पे जाएगा, यानी कि this will become a self loop. Yes, ये बात यहाँ खत्म हो जाती है। Then D C E, D को, सी को रख लेता हूँ, डी और ई को बाहर कर देता हूँ, तो डी बाहर जाएगा, इसके पास इनकमिंग कोई बचा नहीं अभी क्योंकि बी ऑलरेडी बाहर है, तो इसका जो आउटगोइंग ट्रांजिशन है वो ऑटोमेटिकली बाहर होगा। सी को भी बाहर, ई को भी बाहर करूंगा, इसके आउटगोइंग ट्रांजिशन ऑलरेडी बाहर होंगे। और अब अगर कोई ऐसा है जो डी या ई पे जा रहा था जो कि ये जीरो है, now that will become a self loop, और ये dead state as it is यहाँ पर रहेगा। तो फाइनल मशीन देखिए, गौर करिए क्या बना, ए इनिशियल स्टेट जीरो बना सेल्फ लूप, वन पे पहुंचे हम आगे, then you have C final zero बना सेल्फ लूप लाइक दिस, वन पे पहुंचे हम आगे, and then you have F which kind of behave here as dead state, and that will be all. So ये बना फाइनल मशीन सर। अब मुझे लगता है इतने तीन चार केस अपन ने देख लिए कि अब आपका आइडिया क्लियर हुआ होगा। ऑलरेडी लास्ट वीडियो में हमने बात की थी मिनिमाइजेशन का कोई भी क्वेश्चन आए छोड़ के नहीं आना, बहुत आसान पैटर्न है। चीजों पे थोड़ा पेशेंस आपको रखना पड़ेगा, बट चीजों पे काम करोगे तो बहुत शानदार तरीके से पूरी की पूरी प्रोसेस आप कंप्लीट कर लोगे। यहाँ तक आ गए हो, वीडियो पसंद आई है तो लाइक जरूर करिएगा सर, मुझे मेरी पूरी टीम को मोटिवेशन मिलता है, बहुत सारे लोग मेहनत करते हैं तब ये content free of cost YouTube के माध्यम से आप तक पहुंचा पाते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करिए, कमेंट करके बताइए आने वाले टाइम में किस तरह का कंटेंट चाहते हैं, मैं और मेरी पूरी टीम इस पर काम करेगी। Thank you so much.
दोस्तों अगर आप मुझसे सारा सिलेबस डेली थ्री आवर्स लाइव पढ़ना चाहते हैं तो गेट कैटेगरी के अंदर सब्सक्राइब करिए अनअकैडमी प्लेटफॉर्म पर, रेफरल कोड यूज करिए K G Y T ten percent discount के लिए। बाकी सारी इंफॉर्मेशन के लिए वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा।